इस वीडियो में हम संक्रमन धातुओं के चुम्बकिय गुणों के बारे में समझेंगे हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन एक रिणावेशित कण होता है और यह ना केवल अपने अक्षपर इस्पिन करता है बलकि नाभिक के चारो ओर भी चक्र लगाता है जिसे और्विटल मोशन या कक्षिय गती कहा जाता है इलेक्ट्रॉन के इस फिन और कक्षिय गती के कारण इसके चारो ओर एक अत्यधिक दुरबल चुम्बकिय छेतर उत्पन हो जाता है यही कारण है कि एक अयुगमित इलेक्ट्रोन को एक विशेस्ट चुम्ब की आगुरुन वाला एक छोटा चुम्बक माना जा सकता है और जब इस विशेस्ट चुम्ब की आगुरुन वाले इलेक्ट्रोन को किसी बाहरी चुम्ब की छेतर में रखा जाता है लेकिन बाहरी चुम्बिकी शेत्र की उपस्थिती में या बाहरी चुम्बिकी शेत्र लगाये जाने पर ये इलेक्ट्रोन एक दिसा में सनरेखित हो जाएंगे। इसके परिडाम सुरूप जैसा कि आप यहां देख सकते हैं ऐसा पदार्थ चुमिकी शेत्र की ओर आकर्शित होगा और चुमिकी शेत्र रेखाएं इसकी ओर मुड़ जाएंगी इसके विपरीत ऐसे पदार्थ जिनमें युगमित इलेक्ट्रोन हैं वे बाहरी चुमिकी शेत्र का विरोध करते हैं और इसलिए वे चुमिकी शेत्र से प्रतिकर्शित होते हैं यही कारण है कि यहां बाहरी चुम्ब की छेतर की ये रेखाएं ऐसे पदार्थ से दूर जाती हुई दिखाई देती हैं। यहां पहले प्रकार के पदार्थों को यानि जिनमें युगमित इलेक्ट्रॉन होते हैं और जो चुम्ब की छेतर की और आकर्षित होते हैं उन्हें डायमेगनेटिक यानि प्रति चुम्ब की पदार्थ कहा जाता है। और दूसरे प्रकार के पदार्थों को जिनमें युगमित इलेक्ट्रोन होते हैं और जो चुम्बिकी च्हेतर से प्रतिकर्षित होते हैं उन्हें डाय मेगनेटिक यानि प्रति चुम्बिकी पदार्थ कहा जाता है। हम यह भी कह सकते हैं कि लोह चुम्ब कत्व वास्तों में अनुचुम्ब कत्व का ही एक चरम रूप होता है और इन तट्वों के योगिक चुम्बिकी छेतर की अनुपस्थिति में भी चुम्बिकी इगुन प्रदर्षित करते हैं। यही कारण है कि ये पदार्त स्थाई अब जैसा कि मैंने पहले बताया अनुचुम्ब कत्व आयूगमित इलेक्ट्रोनों की उपस्तिती के कारण उत्पन होता है। इसका मतलब यूगमित इलेक्ट्रोनों के द्वारा उत्पन चुम्ब की छेत्र, एक आयूगमित इलेक्ट्रोनों की संख्या जितनी अधिक होगी, अनुचुम्ब की प्रभाव भी उतना ही अधिक होगा। 3D स्रेणी की संक्रमन धातूं के योगिकों में चुम्बे की आगुरुन का निरधारन मुख्य रूप से केवल इलेक्ट्रोनों के स्पिन के आधार पर होता है इसलिए ऐसे योगिकों के चुम्ब की आघूरुन की गणना करने के लिए केवल इस पिन सूत्र का प्रियोग किया जाता है और यह सूत्र है mu is equal to under root of n into n plus 2 जहां n आयुगमित इलेक्ट्रोनों की संख्या है और mu चुम्ब की आघूरुन है जिसकी इकाई बोर मेगनेटॉन है अब यहां एक रोचक बात यह है कि यदि हमें चुम्ब की आघूरुन का मान ग्यात है तो हम यह पता लगा सकते हैं कि उस विशेस दहातु आयन में कितने इलेक्ट्रोन या कितने आयुगमित इलेक्ट्रोन मौजूद है जैसे यदि किसी विलियन में हमें किसी विशेस आयन का चुम्ब की आघूरुन शून्य मिलता है तो इसका मतलब है कि उस विशेस दहातु आयन में आयुगमित इलेक्ट्रोनों की शंक्या शून्य है यानि उसमें N का मान शून्य है इसका एक अच्छा उदारण स्केंडियम 3 प्लस आयन है क्योंकि स्केंडियम 3 प्लस आयन का चुम्बिकी आगोर्ण शून्य होता है यानि इसमें शून्य आयुगमित इलेक्ट्रोन होते हैं और यह बिल्कुल भी आश्यर जनक नहीं है क्योंकि स्केंडियम 3 प्लस आयन के बनने पर तीन इलेक्ट्रोन जोकी 4S और 3D कक्षकों में मौजूद होते हैं यह त्याग दिये जाते हैं जिसके कारण इस आयन को एक उतकरस्ट गैस का इलेक्ट्रोनिक विन्यास प्राप्थ हो जाता है ठीक इसी तरह डाइवेलेंस इस्टेट यानी द्वी संयोजी अवस्था में जिंक का चुम्बे की आघुरुन भी शून्य होता है क्योंकि इस अवस्था में जिंक में भी कोई आयुगमित इलेक्ट्रोन नहीं होता और इसके इलेक्ट्रोनिक विन्यास को हम देख सकते हैं कि इसमें 3D कक्षक पूरी तरह से भरा हुआ है ठीक है चलिए अब एक सरल गड़ना करते हैं और MN2 प्लस आयनों का चुम्बे की आगोर्ण पता लगाने का प्रियास करते हैं क्यों न वीडियो को रोक कर पहले आप स्वयम इसे हल करें ठीक है चलिए देखते हैं तो यहां आपको बस इतना करना है कि पहले MN2 प्लस आयन में मौजूद आयुगमित इलेक्ट्रोनों की संख्या का पता लगाएं और फिर उस मान को इस विशेश सूत्र में रख दें अब चुँकि MN2 प्लस आयन का इलेक्ट्रोनिक विन्यास आरगन 3D5 होता है इसका मतलब इसमें कुल 5 आयुगमित इलेक्ट्रोन है इसलिए यहाँ N का मान 5 होगा अब N के इस मान को सूत्र में रख कर इसे हल करने पर चुम्बे की आगुर्ण का मान हमें 5.9 दो प्राप्त होता है यह मान वास्तों में MN2 प्लस आयन के लिए प्रिक्षित मान जो की 5.9 छे है इसके काफी निकट है इसी तरह हम इस विशे सूत्र का उपयोग करके अन्य संक्रमन धातु आयनों के लिए भी चुम्बे की आगुर्ण की गर्णना कर सकते हैं अब यदि हम 3D स्रेणी के तत्तों के कुछ आयनों के चुम्बे की आगुर्ण की प्रवरति को देखें तो हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम स्रेणी के मध्य की ओर जाते हैं चुम्बे की आगुर्ण का मान बढ़ता जाता है यानि मैगनीज तक चुम्बे की आगुर्ण का मान बढ़ता जाता है और ऐसा इसलिए है क्योंकि यहां अयुगमित इलेक्ट्रोनों की संख्या बढ़ रही है लेकिन इसके बाद चुम्ब की आगोरुन का मान घटने लगता है क्योंकि अयुगमित इलेक्ट्रोनों की संख्या घटने लगती है यहां ध्यान रखें कि चुम्ब की आगोर्ण के ये मान वास्तों में परिकलित मान है लिकिन यदि हम इनकी तुलना प्रायोगिक मानों या प्रेक्षित मानों से करें तो आप देख सकते हैं कि परिकलित मान प्रायोगिक मानों के बहुत निकट है हम उप सहसंयोजी रसायन विज्ञान की अगली इकाई में संक्रमन धातु आयनों के चुम्बकी गुणों के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे